संसद में आज हैदराबाद कांड का मुद्दा जो है वो गूंजा है। जी हां, इतने दिनों बाद ही सही, लेकिन हैदराबाद कांड को लेकर संसद में सांसदों ने इस मुद्दे को उठाया है और इसकी निंदा की है। हैदराबाद गैंगरेप और मर्डर मामले पर राजनाथ सिंह ने बयान दिया है। मेरे पास निंदा के लिए शब्द नहीं है, ये कहना है राजनाथ सिंह का। राजनाथ सिंह ने कहा है कि हैवानियत के खिलाफ देश जो है वो एकजुट है, कठोरतम कानून बनाने के लिए हम तैयार हैं, जैसी सहमति बनेगी कठोर कानून बनाने को हम तैयार हैं। तो राजनाथ सिंह ने आज हैदराबाद में जिस तरीके से गैंगरेप किया गया और उसके बाद डॉक्टर को जला दिया गया, उस मुद्दे पर बोलते हुए कहा कि हम तैयार हैं कठोरतम कार्रवाई करने के लिए। तो जिस तरह से लगातार ये मांग उठ रही थी और हमने देखा भी था कि संसद के बाहर ही एक लड़की इस मांग को लेकर बैठी थी, अनु दुबे इस मांग को लेकर बैठी थी कि क्या हम अपने देश में सुरक्षित हैं, क्या अपने घर में मैं अपने आप को महफूज महसूस कर सकती हूं। तो उस वक्त भी हमने ये आवाज उठाई थी कि क्यों माननीय सांसदों ने इस ओर गौर नहीं किया। जिस तरीके से संसद में ड्रामा चलता रहा, साध्वी के बयान पर आरोप प्रत्यारोप होते रहे और लगातार हंगामा होता रहा, संसद की कार्रवाई जो है वो बाधित हुई, लेकिन हैदराबाद के इस मुद्दे पर, गैंगरेप के मुद्दे पर कोई भी सांसद उस वक्त बोलने के लिए तैयार नहीं हुआ। लेकिन आज संसद में पूरी तरह से जोर शोर से सांसदों ने इस मुद्दे को उठाया। राजनाथ सिंह ने बयान दिया है संसद में, कहा है कि हम कठोर कानून बनाने के लिए तैयार हैं, अगर आपसी सहमति बनती है तो हम इस पर कठोर से कठोर कानून बनाएंगे। लेकिन बात सिर्फ यहीं खत्म नहीं हो जाती, निंदा करने से सिर्फ बात खत्म नहीं हो जाती। कानून तो पहले भी बनाए गए हैं, लेकिन कानून का पालन, कानून का डर कहां है दरिंदों के बीच में। Nirbhaya कांड आपको याद हो गया, उस वक्त भी इस तरीके से बात उठी थी, उस वक्त भी कानून में बदलाव किए गए थे, कई सख्त कानून भी बने थे, लेकिन एग्जीक्यूशन की कमी कहीं ना कहीं नजर आती है। पुलिस व्यवस्था पर अगर देखें तो सवाल उठता है, प्रणाली जो है उस पर सवाल उठता है। जिस तरीके से आ, चेंज होना चाहिए, चाहे वो पुलिस व्यवस्था हो, चाहे रेप को लेकर किस तरह से संजीदा होना है पुलिस वालों को, इन तमाम मुद्दों पर सरकार को जो है ध्यान देना चाहिए। क्या कुछ कहा है राजनाथ सिंह ने, आइए आपको सुनवाते हैं।
किसी भी सूरत में अध्यक्ष महोदय, सचमुच मैं यह कहना चाहता हूं, मेरे पास शब्द नहीं है कि जिन शब्दों के माध्यम से इस घटना की मैं भर्त्सना करूं। हम सभी आहत हैं, इसलिए मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आप सारी सभी सदस्यों की भावनाओं से अवगत हुए हैं। आप यह फैसला करें, चर्चा कराना चाहते हो तो चर्चा कराएं और जिस भी प्रकार का कठोर कानून बनाने पर सहमति बनेगी, हम उस प्रकार का कानून बनाने को तैयार हैं।